दोस्तों, हाल में ही प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के पोर्टल पे काफ़ी बड़ी अपडेट की गई है। ये अपडेट खासकर वैसे तमाम लोगों के लिए ज़रूरी है जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ ले रहे हैं। इस पोर्टल में क्या अपडेट की गई है नए लिंक में, तो वो जानना आपके लिए ज़रूरी है। जैसा अगर मान लीजिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का पात्र नहीं रखते हैं, वो भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ ले रहे हैं, तो ऐसे में वो तमाम लोग अपना आधार नंबर डालकर ये चेक कर सकते हैं कि आप इसके योग्य है या नहीं है। अगर आप इसके योग्य है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको कहीं से घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो इनके योग्य नहीं है तो उनको यहाँ पे वो पैसा रिटर्न करना होगा हंड्रेड परसेंट। तो ये आप कैसे चेक कर पाएंगे कि अगर आप इसका लाभ ले रहे हैं तो आप इसके योग्य है या नहीं है। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाली जो भी वीडियो का नोटिफिकेशन हो आपको मिल सकेगा। चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर और पूरी प्रक्रिया आपको डिटेल में समझाते हैं। pm किसान का नए अपडेट के बारे में जानने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस लिंक पे क्लिक करेंगे, इस Website पे आ जाएंगे जहां पे सारी प्रोसेस को समझाई गई कि ये नए अपडेट क्या है। इस नए अपडेट में वैसे किसानों को जो इसके पात्र नहीं है उनको रिफंड करना होगा, जिसके विषय में बताया गया कि कैसा पता कर सकते हैं कि आपको इसका जो पैसा है आपको रिफंड करना होगा, किस प्रकार आप चेक कर पाएंगे। इसके लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिलेगा, डायरेक्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपको रिफंड करना होगा या नहीं करना होगा। जिसके लिए ऑफिशियल Website का भी लिंक मिलता है, आप डायरेक्ट यहाँ भी क्लिक कर सकते हैं या नहीं तो ऑफिशियल Website पे क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे इस Website पे। और फार्मर कॉर्नर वाले सेक्शन में देखेंगे नीचे में एक ऑप्शन आपको ऐड किया गया है refund online. यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो ये आप चेक कर सकेंगे कि आप इसके पात्र है या नहीं है, यानी आपको इसको रिफंड करना है या नहीं करना है। जैसे आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, पहला ऑप्शन उनके लिए कि पहले आप चेक कर सकते हैं कि क्या आपके डिस्ट्रिक्ट या आपके ब्लॉक में कितने सारे लोग हैं जिनको ये रिफंड करना है, और दूसरा ऑप्शन है अगर आपका इस लिस्ट में नाम आ जाता है तो आपको रिफंड करने के लिए सेकेंड ऑप्शन को सिलेक्ट करना। तो फिलहाल अभी आपको चेक कर लेना चाहिए कि आपके परिवार में जितने भी लोगों को अगर इसका लाभ मिल रहा है, गांव मोहल्ले में जितने लोगों को लाभ मिल रहा है तो उनको चेक करना जरूरी है। तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट करें, फिर सबमिट वाले पे क्लिक करें। यहाँ पे सर्च बाय में काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, आप चाहे तो आधार नंबर या अकाउंट नंबर या मोबाइल नंबर से आप सर्च कर सकते हैं, यानी आप प्रॉपर अपना देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको आधार नंबर को सिलेक्ट कर लीजिए, आप अपना आधार नंबर को डालिए। ये जो कैप्चा दिख रहा है इस बॉक्स में डालें, फिर गेट डाटा पे क्लिक करें। कभी-कभी होगा क्या कि जैसे ये कैप्चा अगर आप डालेंगे तो कैप्चा सही नहीं बताएगा, तो इस कैप्चा पे राइट क्लिक करें और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको ओपन इमेज न्यू टैब, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नए इमेज खुलेगा। हालांकि इस इमेज को आपको यहाँ पे आपको लिखना है, फिर गेट डाटा पे क्लिक करना है। तो इस प्रकार आ जाएगा कि you are not eligible for any refund amount, यानी आपको किसी भी प्रकार का रिफंड करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो लोगों के पास इस प्रकार आएगा कि you have eligible for refund amount, तो उस केस में आपको रिफंड करना जरूरी है। इसके लिए जब आप यहाँ पे आएंगे रिफंड वाले सेक्शन में तो आपको ये सेकेंड वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करके सबमिट पे क्लिक करेंगे तो अभी इस लिंक को एक्टिवेट नहीं किया गया, फिलहाल अभी आप चेक कर सकते हैं कि आप रिफंड करने के योग्य है या नहीं है। तो दोस्तों ये एक कंप्लीट प्रोसेस था प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का। जो भी लोग लाभ ले रहे हैं तो उनको ये चेक करना ज़रूरी है। अगर आप इसमें इसका पात्र नहीं रखते हैं तो फिर आपको इसका पैसा आपको रिटर्न करना पड़ सकता है, नहीं तो आपके ऊपर किसी भी प्रकार के गवर्नमेंट का कोई कार्रवाई भी किया जा सकता है। वीडियो पसंद आ हो तो लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, आने वाली जो भी वीडियो का नोटिफिकेशन हो आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।